कॉंग्रिस प्रदेश अद्यक्ष जीतू पटवारी का गंभीर आरोप कहा सरकार ने कराया था फैक्टरी में ब्लास्ट नमस्कार आप देख रहे हैं अदर खबरदार नियूज और मैं हूँ आपके साथ श्वेता तो चलिये रुक करते हैं आज की प्रमोक और बड़ी खबर पर हरदा में पटागा फैक्टरी में हुए विस dashboard के बाद मोगे पर पहुंचे पिजितू पटवारी ने मोहन सरकार पर सवाल खड़े किये हैं हरदा में पटागा फैक्टरी में हुए विस्फोर्ट के बाद अब राजनीती शुरू हो गई है बोदवार को PCC चीफ जीतु पटवारी मौगे पर पहुँचे जहाँ उन्होंने मीडिया से बर्चर्चा के दोरान प्रदेश की मौगों सरकार को खेरते हुए गंभीर आरोप लगाए हैं जीतु पटवारी ने का कि हमने प्रदेश में मौफिया रेत माफिया सुना था लेकिन बाजपा के राज में बारुद माफिया भी पैदा हो गए हैं उन्होंने का कि प्रदेश के मुक्य मंतरी कुर्सी से चिपके हुए बैठे हैं उनको घटना वारे दिन ही मौगे पर आकर परिशान लोगों से मिलना था जितु पटवारी ने सरकार से मांग की है कि हाथसे में जो घायल हुए है उन्हें दस लाक और जिनकी मौत हुई है उन्हें एक करोड रुपे की सहाय तराश्टत का चारी की जाए जितु पटवारी ने रेस्क्यों अभियान पर भी सवाल रठा हैं उनका कहना है कि जिस तरह यहां ताबर तो और पोकले नमशीने जमीने खोद रही है उससे लगता है कि सरकार लाशों को निकालना नहीं उन्हें दफना ना चाहती है उन्हें कहा कि इतनी बड़ी घटना होई है और फोरेंसिक का एक भी अधिकारी नहीं है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार और देखते रहिए दा खबरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं AP Construction Solutions आपके लिए तैयार है मजबूत Civil Engineering से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं शिफ्टिंग की टेंशन अब नो टेंशन शिफ्ट को पैकस एंड मुवस है ना जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक वाकार को स्रक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुँचाता है तो आप देख इस बात की आज ही संपक करें दोबलेट टो एट ट्रिबल जरो सेवन वन सेवन